और बड़ी खबर आपको बता दें, मुंबई के bandra railway station पर भगदड़ मची है। भगदड़ में नौ लोग घायल हुए, जबकि दो लोगों की हालत नाजुक बताई जा रही है। त्योहारों की वजह से स्टेशन पर काफी भीड़ थी, जिसके बाद भगदड़ मची है। और आपको बता दें, इसमें नौ लोग घायल हुए, जिसमें से दो लोगों की हालत फिलहाल नाजुक बताई जा रही है। बांद्रा टर्मिनल पर यह बड़ा हादसा हुआ है, भगदड़ मची है और इसके पीछे की वजह बताई जा रही है त्यौहार, जिसके बाद स्टेशन पर काफी ज्यादा भीड़ थी और इस भीड़ के बाद भगदड़ मची, जिसमें नौ लोग फिलहाल घायल बताए जा रहे हैं और इसमें से दो की स्थिति काफी नाजुक बताई जा रही है। देखिए, मुंबई की जान कही जाती है ये लोकल ट्रेन वहां की, लेकिन कई बार इस तरह की स्थिति यहाँ पर पैदा होती है। और एक बार फिर से देखिए, ट्रेन में चढ़ने की जल्दबाजी के दौरान ये भगदड़ मची है, जो जानकारी मिली, और उसमें नौ लोग घायल हुए हैं।
बड़ी खबर इस वक्त आ रही है, मुंबई के bandra railway station पर भगदड़ मची है। भगदड़ में नौ लोग घायल हुए हैं, दो लोगों की हालत नाजुक बताई जा रही है। त्योहारों की वजह से स्टेशन पर भारी भीड़, जिसकी वजह से ये हालात बने हैं। ये चार तस्वीरें इस वक्त आपके सामने हैं। त्योहारों पर ज्यादातर लोगों को अपने घर जाना होता है, लिहाजा स्टेशन पर भीड़ बढ़ जाती है और वहां पर किस तरीके से भगदड़ मची उसकी चार तस्वीरें आप देख सकते हैं। सहयोगी हमारे चेतन काशीकर इस वक्त मुंबई से हमारे साथ जुड़े हैं। चेतन, क्या कुछ जानकारी है, स्थिति कैसे बनी, कितनी कैजुअलिटी हुई, जो लोग घायल हैं उनकी स्थिति क्या है, पूरी जानकारी इस पूरे हादसे पर।
आ, जी लक्ष्मी जी, ये बहुत बड़ी खबर है मुंबई से। यहाँ पर अगर देखें तो करीब दो जनों की तबीयत अभी भी नाजुक है, तो सात जनों को रिहा कर दिया गया है। बाबा अस्पताल में का इनको का लेकर गया थे और डॉक्टर ऋषिकेश करके है वो सारी आ, इसके रिपोर्ट्स दे रहे हैं। का बार बार जानकारी ली जा रही है कि ये भगदड़ क्यों हुई और इसके पीछे क्या वजह रही, क्योंकि सुबह का वक्त था और सुबह के वक्त में ही इतनी भगदड़ मची है, जिसके ऊपर अभी एक इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट थोड़ी देर में पारित की जाएगी, जहां पर जी आर पी और आर पी एफ के आ, जो जवान है उन्हें पूछा जाएगा। और ये सुबह के वक्त का जो ये भगदड़ मची गई थी, ये क, जो नंबर है जो गोरखपुर जाने वाली का जो गाड़ी थी का double two nine two one Gorakhpur Bandra Gorakhpur का एक्सप्रेस, इसमें ये हुई है। प्लेटफॉर्म नंबर एक पर ये गाड़ी जा रही थी और यहाँ पर सुबह का वक्त था, तो ये भगदड़ क्यों मची और इसके पीछे क्या वजह रही और एक साथ इतने लोग कैसे आए, इसकी अभी इन्वेस्टिगेशन हो रही है और थोड़ी देर में ये इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट आएगी। पर इसमें अभी भी कोई भी मृत नहीं पाया गया है, लेकिन दो जनों की परिस्थिति अभी भी गंभीर बताई जा रही है बाबा हॉस्पिटल में। जी।
क्या स्टेशन पर मुकम्मल व्यवस्थाएं नहीं की गई थी सुरक्षा के लिहाज से और त्योहारों की भीड़ को देखते हुए चेतन?
आ, आ, सीधे तौर पर क्या यदि अगर देखें तो त्योहारों का समय है और का, कई लोग मुंबई से अपने अपने गांव जाते रहते हैं, तो जिसमें बांद्रा टर्मिनल से का ये निकलने वाली ट्रेन में सुबह के वक्त यह हादसा हुआ है। तो जहां पर जो सुरक्षा का कर्मी है उनकी ही अभी इन्वेस्टिगेशन की जा रही है और वो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में जिस पर भी चूक पाई जाएगी उस उन दोषियों पर कार्रवाई की जाएगी आ, आ, पुलिस के द्वारा। जी
और बड़ी खबर आपको बता दें, मुंबई के bandra railway station पर भगदड़ मची है। भगदड़ में नौ लोग घायल हुए, जबकि दो लोगों की हालत नाजुक बताई जा रही है। त्योहारों की वजह से स्टेशन पर काफी भीड़ थी, जिसके बाद भगदड़ मची है। और आपको बता दें, इसमें नौ लोग घायल हुए, जिसमें से दो लोगों की हालत फिलहाल नाजुक बताई जा रही है। बांद्रा टर्मिनल पर यह बड़ा हादसा हुआ है, भगदड़ मची है और इसके पीछे की वजह बताई जा रही है त्यौहार, जिसके बाद स्टेशन पर काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी और इस भीड़ के बाद भगदड़ मची, जिसमें नौ लोग फिलहाल घायल बताए जा रहे हैं और इसमें से दो की स्थिति काफ़ी नाजुक बताई जा रही है। देखिए, मुंबई की जान कही जाती है ये लोकल ट्रेन वहाँ की, लेकिन कई बार इस तरह की स्थिति यहाँ पर पैदा होती है और एक बार फिर से देखिए, ट्रेन में चढ़ने की जल्दबाजी के दौरान ये भगदड़ मची है, जो जानकारी मिली और उसमें नौ लोग घायल हुए हैं।
बड़ी खबर इस वक्त आ रही है, मुंबई के bandra railway station पर भगदड़ मची है। भगदड़ में नौ लोग घायल हुए हैं, दो लोगों की हालत नाजुक बताई जा रही है। त्योहारों की वजह से स्टेशन पर भारी भीड़, जिसकी वजह से ये हालात बने हैं। ये चार तस्वीरें इस वक्त आपके सामने हैं। त्योहारों पर ज्यादातर लोगों को अपने घर जाना होता है, लिहाजा स्टेशन पर भीड़ बढ़ जाती है और वहां पर किस तरीके से भगदड़ मची उसकी चार तस्वीरें आप देख सकते हैं। सहयोगी हमारे चेतन काशीकर इस वक्त मुंबई से हमारे साथ जुड़े हैं। चेतन, क्या कुछ जानकारी है, स्थिति कैसे बनी, कितनी कैजुअलिटी हुई, जो लोग घायल हैं उनकी स्थिति क्या है, पूरी जानकारी इस पूरे हादसे पर।
आ, जी लक्ष्मी जी, ये बहुत बड़ी खबर है मुंबई से। यहाँ पर अगर देखें तो करीब दो जनों की तबीयत अभी भी नाजुक है, तो सात जनों को रिहा कर दिया गया है। बाबा अस्पताल में का इनको का लेकर गया थे और डॉक्टर ऋषिकेश करके है वो सारी आ, इसके रिपोर्ट्स दे रहे हैं। का बार बार जानकारी ली जा रही है कि ये भगदड़ क्यों हुई और इसके पीछे क्या वजह रही, क्योंकि सुबह का वक्त था और सुबह के वक्त में ही इतनी भगदड़ मची है, जिसके ऊपर अभी एक इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट थोड़ी देर में पारित की जाएगी, जहां पर जी आर पी और आर पी एफ के आ, जो जवान है उन्हें पूछा जाएगा। और ये सुबह के वक्त का जो ये भगदड़ मची गई थी, ये जो नंबर है जो गोरखपुर जाने वाली का जो गाड़ी थी का double two nine two one Gorakhpur Bandra Gorakhpur का एक्सप्रेस, इसमें ये हुई है। प्लेटफॉर्म नंबर एक पर ये गाड़ी जा रही थी और यहाँ पर सुबह का वक्त था, तो ये भगदड़ क्यों मची और इसके पीछे क्या वजह रही और एक साथ इतने लोग कैसे आए, इसकी अभी इन्वेस्टिगेशन हो रही है और थोड़ी देर में ये इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट आएगी। पर इसमें अभी भी कोई भी मृत नहीं पाया गया है, लेकिन दो जनों की परिस्थिति अभी भी गंभीर बताई जा रही है बाबा हॉस्पिटल में। जी
क्या स्टेशन पर मुकम्मल व्यवस्थाएं नहीं की गई थी सुरक्षा के लिहाज से और त्योहारों की भीड़ को देखते हुए चेतन?
आ, आ, सीधे तौर पर क्या यदि अगर देखें तो त्योहारों का समय है और का, कई लोग मुंबई से अपने अपने गांव जाते रहते हैं, तो जिसमें बांद्रा टर्मिनल से का ये निकलने वाली ट्रेन में सुबह के वक्त यह हादसा हुआ है। तो जहां पर जो सुरक्षा का कर्मी है उनकी ही अभी इन्वेस्टिगेशन की जा रही है और वो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में जिस पर भी चूक पाई जाएगी उस उन दोषियों पर कार्रवाई की जाएगी आ, आ, पुलिस के द्वारा। जी।